Hello students, आज हम Indian Political System में समिधानिक अधिकारों और कर्तवियों की वेवस्था के बारे में चर्चा करेंगे. किसी भी लोगतांतिक देश की वेवस्था, वहां के नागरिकों और व्यक्तियों के सर्वांगिन विकास के लिए समिधान द्वारा कुछ मूलबूत अधिकारों की वेवस्था दी गई गई है. स्वतंत्रता से पूर्व अपनिवेशिक शाशन के दौरान भारतिये लोगों के साथ किया गया अमानविये वेवार, भारत में जातीगत विवस्था, तथा इस विवस्था के तहट जो भेद्धा हुप्पन हो गया था तथा स्वतन्तर्था के दौरान उन्ने वाले धार्मिक दंगों ने मानविये गरीमा को छिन्न भिन्न कर दिया था प्रतेक रक्ती इस समय एक बूतरे को संधे की द्रश्टी से देखने लगा था ऐसी इस्तिती में समिधान निर्माताओं के समक्ष देश की एकता अखंडता मानविये गरीमा को इस्थापित करने तथा लोगू में परस्पर विश्वास उत्पन करने की चुनोती थी इस चुनोती को स्विकार करते वे समिधान निर्माताओं ने सार्वभुहमिक अधिकारों की व्यवस्था की समिधान के धागतीन में अनुच्छे 12-35 सक उपलब्द अधिकारों के मूल अधिकारों की संधिया दी गई है प्रारम में समिधान के अंतरगत नागरिकों के मूल करतव्यों की वेवस्था नहीं की गई थी परन्तु समय के साथ समाज में ऐसा माजिक वे देश विरोधी तत्मों की गतिविधियों में ब्रद्धी हुई परिणान सुरूफ ऐसी गतिविधियों के प्रतिन नागरिकों को जागरुख करने तथा उनमें करतव्य बोध की भावना जगाने के लिए 1976 में समिधान के भाग चार कै में अनुछे 51 कै के अंतरगत मूल करतव्यों की वेवस्था की गई है हाली में नई दिल्ले में आयोजित अंतराश्रिय न्याइक सम्मेलन 2020 में सर्वोच न्याले के मुखे न्याइदीश ने मूल करतव्यों पर सभी का ध्यान आकरशित किया और इस विशे को एक करंट इश्यू बना दिया चर्चा में ले आये अब प्रश्णूर्टाय की थोड़ा हम चर्चा कर लें कि वास्तों में मूल अधिकार क्या है मूल अधिकार का तातपरिय राजनितिक लोगतंत्र के आदर्शों की उन्नती से है अर्थात जिस देश में चितने नागरिकों को अधिकार दिये जाएंगे वह देश उतना ही लोगतंत्रिक माना जाता है मूल अधिकार देश में व्यवस्था बनाए रखने के साथ साथ राज्य के कठोर नियमों के विरूद नागरुकों को स्वतंत्रता प्रदान करते हैं ये विधानमंडल द्वारा पारित कानून के क्रियानवन पर साना शाही को मर्यादित करते हैं इनके प्रावधानों का उदेश कानून का राज स्थापित करना है ना कि व्यक्तियों का समिधान द्वारा बिना किसी भेदभाव के प्रतेक व्यक्ति के लिए मूल अधिकारों की गारंटी दी गई है इनमें प्रतेख व्यक्ति के लिए समानता, सम्मान, राश्रहित और राश्री एक्ता को शामिल किया गया है मूल अधिकार कानून के वहमूल सिध्धानत हैं ये मूल इसलिए हैं क्योंकि व्यक्ति के चहुमूखी विकास जिसमें हम उसका भौतिक, बौधिक, नैतिक और आध्यात्मिक शामिल है उसके लिए ये आवशक है मतलब ओरिज्मली उसमें ये इंक्लूज है समीधान में जैसा कि हम सभी जानते हैं निमलिकित अधिकारों की विवस्था की गई है जैसे समता का अधिकार अनुछेद 14-18, स्वतंतरता का अधिकार अनुछेद 19-22, शोशन के विरुप अधिकार अनुछेद 23-24, धार्मिक स्वतंतरता का अधिकार अनुछेद 25-28, सल्सकरती और शिक्षा सम्मंदी अधिकार अनुछेद 39-30, समयधानिक उप्चारों का अधि मूल अधिकारों की कुछ सामाने विशेष्टाओं की भी हाँ पे चर्चा करना उचित रहेगा मूल अधिकार एक इंपॉर्टेंट जो बात है वो ये वादियोगे हैं यानि कि जस्ती शेवल है राज्यों उन पर युक्ति युक्त मतलब की जहां नियाय संगतों वो प्रतिभंद लगा सकता है हाला की प्रतिभंदों के औचिते का निर्धारण नियाले द्वारा ही किया जाता है दूतरी बात आती है की ये सरकार के एक पक्षिय निर्णे के विरुद उपलग है ये कुछ उन में से कुछ निजी व्यक्तियों के विरुद्वी मूल अधिकार उपलग कुछ अधिकार इसमें से नकारात्मक विशेशताओं वाले भी होते हैं जैसे राज्य के प्राधिकार को सीमित करने से सम्मंदित अधिकार जबके कुछ सकारात्मक होते हैं जैसे व्यक्तियों के लिए विशेश सुविधाओं का प्रावधान मूल अधिकार इस्थाई नहीं होते क्योंकि संसक्त समिधान संशोधन के मार्द्यम से इनमें कटोती या कमी कर सकती है राश्ट्रीय अपातकाल की दौरान अनुछेद 20 वे 21 को छोड़कर इन्हें निलंबित किया जा सकता है मूल अधिकारों की गारंटी सर्वोच नियाले द्वारा दी जाती है Importance of Fundamental Rights क्या है क्यूं जरूरत पढ़ती है किसी भी देश के संधान को मूल अधिकारों की व्यवस्था करने की क्योंकि मूल अधिकारों से देश में लोगतांत्रिक व्यवस्था उत्पन होती है व्यक्ति अपने आपको सुरक्षित महसूस करते हैं विधी का शाशन इस्थापित रहता है सामाजिक समानता और सामाजिक न्याय की आधारशिला होता है मूल अधिकार। अल्व संख्यकों और समाज के कमजोर वर्गों के हितों की रक्षा करते हैं। कुछ मूल अधिकारों के बारे में कुछ अलोचना के बिंदू भी हम यां चर्चा करेंगे मूल अधिकार असंख्य अपवादों, प्रतिबंदों और व्याक्षाओं के विशे हैं मतलब इन में कुछ न कुछ केसिज चलते रहते हैं, कुछ कोर्ट केसिज होते रहते हैं मुख्ष रूप से राजनितिक अधिकारों का उलेक किया गया है मूल अधिकारों में सामाजिक आर्थिक अधिकारों की विवस्था का अभाव है क्योंकि सामाजिक सुरक्षा का अधिकार, काम पाने का अधिकार, विश्राम एवं सुविधा का अधिकार जैसे उप्बंद शामिल नहीं किये गए है कई-कई जगे मूल अधिकारों की असपश्ट व्याक्या है, दुंदली व्याक्या है, जैसे लोख विवस्था, आल्प संख्या, उचित प्रतिभंद और सारजनिक हित आधि शब्दों की व्याक्या असपश्ट है मूल अधिकारों में इस्थाइत्व का अभाव क्योंकि पाया जाता है, क्योंकि जैसे कि हमने उपर देखा, यह संसद इसमें कटावती कर सकती है, समिधान संशोधन के माध्यम से कुछ आलुचकों का ये भी मानना है, कि निवारक निरोद का उपबंद मूल अधिकारों की मुख्य भावना से से दूर करना है, यह राज्यों को मनमानी शक्ती प्रदान करता है कई बार ऐसा होता है व्यक्ती को अपने मूल अधिकारों की रक्षा के लिए महंगी नए प्रक्रिया से भी गुजरना पड़ता है 42 में समिधान संशोधन के द्वारा कुछ मौलिक करतव्यों को भी इसमें जोडा गया है जैसे मौलिक करतव्यों जोडने के अलावा मौल बूत जो समिधान था उसमें कुछ संशोधन भी किये गए है जैसे जो इंपोर्टन संशोधन है वो ये है 42 में समिधान संशोधन द्वारा भारतिय समिधान में समाजवादी, धर निर्पेक्ष एवं अखंडता ये आपको ध्यान रखने वाली बात है कि 42 में समिधान संशोधन द्वारा तीन शब्द प्रस्तावना में जोड़े गए हैं कौन-कौन से समाजवादी, धर, निर्पेक्ष एवं अखंडता दूसरा है इसमें राश्ट्रपती को कैबिनेट की सलह मानने के लिए भाद्द किया गया है तीसरे जो संशोधन किया गया वो ये है कि समिधान संशोधन को न्याईट प्रक्रिया से भार कर नीती निदेशक सत्नों को व्यापक बनाया गया है और एक और संशोधन किया गया वो ये है कि शिक्षा, वन, वन्य जीवों, एवं पक्षियों का संडक्षन, नापतौल और न्याय प्रिशासन तथा उच्चतम और उच्च न्याले के अलावा सभी न्यालेों के गठन और संगठन के विश्यों को राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांत्रित किया गया है मतलब ये जो सब्जेक्ट्स हैं ये पहले राज्य सूची में थे लेकिन 42 समिधान संशोधन द्वारा उन्हें समवर्ती सूची में शामिल किया गया है अब हम चर्चा करते हैं मूल कर्तव्यों की मूल करतव्य राज्य और नागरिकों के मध्धे एक सामाजिक अनुभंध है जो किसी देश के समिधान द्वारा बैदता प्रदान करता है सभी नागरिक, मूल करतव्यों का उदेश्य है कि सभी नागरिक समाज और राज्य के प्रती अपने दाइत्मों के निर्वाहन में इमानदार रहे मूल करतव्यों में हम जो ये सूची है इसके बारे में की दस मूल करतव्यों की प्रारम में चर्चा की गई थी जैसे कि समिधान का पालन किया जाएगा उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्टधवज और राष्टगान का आदर किया जाएगा देश की रक्षा की जाएगी सभी लोगों में सम्रस्ता का भाव होगा सार्जनिक संपत्ति को सुरक्षित रखा जाएगा 6-14 वर्ष तक की आयू के बीच के अपने बच्चों को शिक्षा के अवसर उपलब्द कराना होगा और यह कर्तव्य 46 वे समिधान संशोदा नदीनियम 2002 द्वारा जोड़ा गया लास्ट का जो मूल कर्तव्य है यह 86 वे 86 Constitutional Amendment 2002 द्वारा जोड़ा गया है मूल कर्तव्यों की विशेश्ताओं में कि जो मूल कर्तव्य हैं यह नहतिक और नागरिक दोनाई प्रकार के इसमें कर्तव्य शामिल किये गए है जैसे स्वतंत्तर्तर के लिए हमारे राष्ट्रिय संगर्श को प्रेरीत करने वाले महान आदर्शों का पालन करना एक नहतिक कर्तव्य है जबकि समिधान का पालन करना और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राश्ट्रधज और राश्ट्रगीत का आदर करना एक नागरिक का कर्तव्य है दूसरी बात आती है, ये जो नैतिक कर्तव्य है ये मूल कर्तव्य है वह भारतिय परमपरा, वरानिक कठाओं और धर्म और पदतिन से सम्मधित हैं कुछ मौलिक अधिकार हमारे याँ भारतिय नागरिकों के सासर विदेशी नागरिकों को भी फ्राब्त हैं परन्तु ये ध्यान देने वाली बात है मौलिक करतवे केवल भारतिय नागरिकों पर ही लागू होते हैं कानून के अनुसार मौलिक करतवे गैर नयायचित या मतलब वो जस्टिश येबल नहीं होते हैं अर्थात उनके उलंगन के मामले में सरकार द्वारा कोई कानूनी प्रतिबंद लागू नहीं किया जा सकता है इसकी क्या लगता है कि क्या importance है तो वो यह है कि जैसे कोई भी व्यक्ति किसी अभी तरीके से किसी को भी नुकसान पहुंचाने का प्रयास नहीं किया जाएगा और दूसरी बात यह है कि ये व्यक्ति नागरिकों में एक अनुशासन बढ़ाता है देश के प्रती अपने कर्तवियों की याद दिलाता है और देश समाज और साथी नागरिकों के प्रती अपने कर्तवियों को ये प्रती सजकता दिखाता है कुछ बिंदू आलोचना के भी हैं क्योंकि इसमें जो है एक तो सबसे बड़ी बात कि जैसे जो बेसिक जो लोकतांत्रिक प्रक्रिया का मुख्यंग है हमने अरस्तु में भी आप पढ़ेंगे वो कहता था कि नाइक प्रक्रिया में मतदान प्रक्रिया में शामिल होते हो तभी आप नागरी को ऐसे में मतदान, करदाईगी, परिवार नियोजनादी को मूल कर्तवयों में शामिल नहीं किया गया है दूसरी बात है कि ये जस्टिशेबल नहीं है अगर कोई भी नागरी मौलिक करतव्यों का उलंगन करता है तो वह कहीं भी रतारित या उसको सजा का प्रावधान नहीं है दूसरी बात है कि इसन को सही डंसे परिभाशिक नहीं किया गया है फिर है कि समिधान के मूल करतव्यों को मुख्य रूप से भाग तीन के साथ जोड़ा जाना चाहिए था जबकि ये जोड़े गए हैं भाग चार यानि की नीती निदेशक सत्मों के साथ में फिर है कि मूल अधिकार और मौलिक करतव्यों दौनों एक दूसरे के पूरक हैं कैसे जैसे कि मानलो एक और नागरिकों को शिक्ष्यास वास्त सड़क परिवें जैसी सुविधाओं के उपभोग का अधिकार प्राप्त है तो उनकी जो रख रखाव है कि सड़क पर हम किसी तरह की गंदगी नहीं कैलाएं सड़क को मिंटेन करें तो ये मौलिक करतव्यों में आ जता है दूसरी बात है कि यदि समिधान में शांती पूर्वक विरोध प्रदर्शन का अधिकार प्राप्त है तो सारजनिक संपत्ति को नुक्सान नहीं पहुंचाना नागरिक का करतव्य है 6-14 वर्ष तक का प्रात्मिक शिक्षा प्राप्त कराना मौलिक अधिकार है वहीं मौलिक करतव्य ये है कि अभिभावक भी अपने बच्चों को शिक्षा प्राप्त करवाएं तो इस तरह से जहां हमें सूचना प्राप्त करने का अधिकार प्राप्त है वहीं ये हमारा ड्यूटी है कि अय सामाजिक और देश विरोधी तत्मों के बारे में जाच अजन्सियों को सूचना उपलब्द कराने का अधिकार भी हमें प्राप्त है करतव्य हमारा ये कहता है। अधिकार जां हमें देश में कहीं भी स्वतंतरूपते रहने, घूमने की स्वतंतरता देते हैं, वहीं मौलिक करतवे हमें, देश के प्रती हमारे दायत्व के निभाने का आदेश भी देते हैं. तो इसमें जो असाइन्मेंट है वो ये है कि भारतिय समिधान में मौल अधिकार तथा मौल करतवे की उपस्तिती एक संतुलनकारी समन्वे है, कि पनी करें, तो इसके बारे में आप लिखेगा और मुझे बताईएगा. धन्यवाद.